दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, दुनिया में हर औरत की ये चार भूख कभी भी नहीं मिटती। कौन सी बे भूख है, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आप चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, जब कहीं भी इतिहास में चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आता है तो हमेशा दिमाग में एक चीज़ और आती है, और वह है chanakya neeti. दोस्तों, chanakya neeti विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक कला है। आचार्य चाणक्य जी ने जब मानव जाति को धर्म के बंधनों में जकड़े देखा तो उन्होंने सोचा कि आज मानवता को धर्म के बारे में पूरा ज्ञान देना आवश्यक है, और इस तरह जन्म होता है chanakya neeti का। दोस्तों, एक साधारण युवक चंद्रगुप्त मौर्य को राजा बना देने वाले महाराजनीतिज्ञ व अर्थशास्त्री आचार्य चाणक्य के द्वारा बताई गई जीवन के प्रति महत्वपूर्ण बातें कुछ इस प्रकार हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों, जीवन के इस लंबे सफर में यह सोच कर चलें कि कभी भी आप पर बुरा समय आ सकता है, इसलिए ऐसे समय के लिए थोड़ा बहुत धन अवश्य बचाकर रखना चाहिए। दोस्तों, जब भी कभी इंसान पर बुरा समय आता है, उसके अपने भी पराये हो जाते हैं। यदि धन उसके पास हो तो वह इस समय का मुकाबला कर सकता है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि बहुत भले बनकर जीवन नहीं व्यतीत किया जा सकता। भले और सीधे आदमी को हर कोई दबा लेता है। उसकी शराफत और ईमानदारी को लोग पागलपन समझते हैं। दोस्तों, जैसे जंगल में सीधे पेड़ों को पहले काटा जाता है तथा टेढ़े मेढ़े पेड़ छोड़ दिए जाते हैं, इसलिए आप इतने सीधे मत बनिए कि लोग आपको लूट कर ही खा जाएं। दोस्तों, उल्लू दिन में नहीं देख सकता, इसमें भला सूर्य का क्या दोष है। कदीन के पेड़ पर पत्ते नहीं आते हैं और ना ही फूल खिलते हैं, इसमें बसंत ऋतु का क्या दोष है। चातक के मुंह में वर्षा की एक बूंद नहीं गिरती है, इसमें भला बादल का क्या दोष है। यूं समझ लो कि यह सब कुछ विधाता की ही देन है। दोस्तों, ईश्वर महान है, सर्वशक्तिमान है। इस संसार की सारी बागडोर ईश्वर के हाथ में है। ईश्वर ही राजा को दास और दास को राजा बना देता है। दोस्तों, ईश्वर ही गरीब को अमीर और अमीर को गरीब बना देता है। ईश्वर पर भरोसा रखो, वही सबका ख्याल रखने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। आप सभी को ईश्वर और अल्लाह पर भरोसा ही रखना होगा, तभी आपको जीवन में कामयाबी मिल सकती है। दोस्तों, हर पहाड़ के अंदर हीरे नहीं होते, हर हाथी के मस्तिष्क पर मुक्ता नहीं होती, सब स्थानों पर अच्छे आदमी नहीं मिलते, हर स्थान पर चंदन नहीं होते। दोस्तों, हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती है। या सारी दुनिया विवादों से घिरी हुई है, इसलिए जीवन में कोई भी निर्णय लेने से पहले हजार बार अवश्य सोचना चाहिए। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार जैसे हाथी बूढ़ा होने पर भी चंचल रहता है, गन्ना कोल्हू में पेड़े जाने पर भी अपनी मिठास नहीं छोड़ता है और सोना आग में तपने के बाद भी अपनी चमक नहीं खोता है। इसी प्रकार से अच्छे चरित्र वाले लोग कहीं भी चले जाएं, वह अपने गुणों को नहीं छोड़ते हैं। दोस्तों, कुछ पागल आदमियों ने पत्थर के टुकड़ों को ही रत्न मान लिया है। असली रत्न तो केवल अनाज, पानी और ज्ञान ही होते हैं। इन तीन रत्नों से बड़ा रत्न और कोई नहीं हो सकता। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार पाप और पुण्य में क्या अंतर होते हैं, मेरे शत्रु कौन हैं और मेरे मित्र कौन हैं, मुझे किस कार्य में लाभ हो सकता है तथा किसमें हानि, या सोच कर ही मनुष्य को जीवन का हर कदम उठाना चाहिए। दोस्तों, कठिन काम पड़ने पर सेवक की, संकट के समय भाई बंधु की, आपत्ति काल में मित्र की तथा धन के नाश हो जाने पर स्त्री की परीक्षा होती है। दोस्तों, शेर से एक, बगुले से चार, कौए से पांच, कुत्ते से छह और बाघ से ये तीन गुण सीखने चाहिए। काम भले ही थोड़ा करो किंतु मन लगाकर करना चाहिए। इंसान को यह शेर से सीखना चाहिए। समय के अनुसार अपनी शक्ति से काम करने का गुण बगुले से ठीक सीखना चाहिए। ठीक समय से जागना, सोना, लड़ना, झपट कर भोजन करना, यह गुण मुर्गे से सीखना चाहिए। दोस्तों, समय समय पर संग्रह करना, चौकस रहना, दूसरों पर विश्वास ना करना, यह गुण हमें कौए से सीखना चाहिए। दोस्तों, बहुत भूख में भी संतुष्ट रहना, गहरी नींद में सोते हुए भी जागे रहना, मालिक की वफादारी के गुण कुत्ते से सीखने चाहिए।
दोस्तों, यदि धन का नाश हो जाए, मन की शांति भंग हो जाए, तो इन सब बातों को बुद्धिमान लोग दूसरों को नहीं बताते। जो व्यक्ति दूसरों को बताने की भूल करते हैं, लोग उनका मजाक बनाते हैं। दोस्तों, अपने हाथों से किया हुआ काम सबसे श्रेष्ठ होता है, इसलिए मनुष्य को अपना हर कार्य अपने हाथों से स्वयं करना चाहिए। दोस्तों, अंधाधुंध खर्च करने वाला तथा जो अपनी आमदनी से अधिक खर्च करते हैं और दूसरों से झगड़ा करते हैं, ऐसे लोग कभी सुखी नहीं रह सकते। दोस्तों, जैसे धरती खोदने से उसमें से पानी निकलता है, वैसे ही गुरु की सेवा करने से विद्या प्राप्त होती है। यह बात सदा याद रखें कि गुरु की सेवा के बिना इंसान कभी अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं कर सकता है। दोस्तों, कोई भी कार्य आरंभ करने से पहले यह प्रश्न करना चाहिए, यह कार्य मैं क्यों कर रहा हूँ, इसका क्या फल मिलेगा। इन प्रश्नों का उत्तर गंभीरता से अपने मन में ढूंढने का प्रयत्न करें। इसके पश्चात ही काम आरंभ करें। दोस्तों, जो नारी अपने पति का कहना नहीं मानती और व्रत रखती है, ऐसी नारियां अपने पति की आयु कम करती हैं। ऐसी नारियों का यह सोचना चाहिए कि पति की आज्ञा के बिना चलना उनके लिए कभी भी लाभदायक नहीं हो सकता है। उनके लिए स्वर्ग की प्राप्ति केवल पति की सेवा से ही संभव है। दोस्तों, जीवन का अर्थ यही है कि इसे सदा अच्छे काम में लगाए रखें। अच्छे भले ज्ञान के कामों में ही पुरुष महान बनता है। यह मत भूलो कि यह जीवन अस्थाई है, इसलिए इस जीवन के हर पल का उपयोग किसी अच्छे कार्य के लिए किया जाना चाहिए। दोस्तों, जब तक जीवन है तब तक हर इंसान हर चीज में आनंद लेता है, किंतु जैसे ही मृत्यु आकर जीवन का अंत कर देती है, इसके साथ ही हर चीज का अंत हो जाता है। दोस्तों, अब हम आपको वो बात बताने जा रहे हैं जो हमने आपके सामने थंबनेल में रखी थी। जी हाँ दोस्तों, दुनिया की हर औरत की ये चार भूख कभी भी नहीं मिटती। धन, जीवन, वासना और भोजन, इन सब के लिए दुनिया की हर औरत हो या मनुष्य हमेशा भूखा ही रहता है। भले ही उसे यह चीज़ें कितनी भी मिल जाएं, लेकिन उसकी लालसा समाप्त नहीं होती है।
तो दोस्तों, ये थे आचार्य चाणक्य जी के कुछ बेहद अनमोल वचन जो वीडियो के माध्यम से हमने आपके साथ शेयर किए। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा। पसंद आने पर आप इसे लाइक करिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।